नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं RCN news. आज हम बात करेंगे अभी की बड़ी खबर के बारे में। अभी की बड़ी खबर क्या है, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है दैनिक रोजगार समाचार 28 जनवरी। आज के विभिन्न समाचार पत्रों में आपसे संबंधित कई खबरें छपी हुई हैं, जैसे यूपी टेट 2021 को लेकर, असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती को लेकर, यूपी बोर्ड परीक्षा को लेकर, उत्तर प्रदेश प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर, पंचायत चुनाव को लेकर, UPPSC को लेकर सहित अन्य महत्वपूर्ण खबरें। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिएगा, जिससे आपके दोस्तों को जानकारी प्राप्त हो सके। वीडियो पूरा देखेंगे तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। वीडियो प्रतिदिन देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। तो आइए पहली खबर के बारे में जान लेते हैं। पहली खबर पंचायत चुनाव को लेकर है। पंचायत चुनाव अब अप्रैल में संभव, चार चरणों में मतदान की योजना, निर्वाचन क्षेत्रों के आरक्षण की नीति पंद्रह तक संभव। आपके जहन में कई सवाल हैं कि पंचायत चुनाव होने से क्या भर्ती परीक्षा पर बुरा असर पड़ेगा। मैं आपको बताना चाहता हूं, जिस समय पंचायत चुनाव का आयोजन किया जाएगा, अप्रैल में या मई में, वैसे तो अप्रैल में संभव आज के समाचार पत्रों में बताया गया है, तो अप्रैल माह में यूपी टेट परीक्षा का आयोजन नहीं होगा। आप इसको नोट कर लीजिए। किसी भी भर्ती परीक्षा का आयोजन नहीं होगा जो ऑफलाइन मोड से आयोजित किए जाएंगे। चार चरणों में मतदान की योजना, निर्वाचन क्षेत्रों के आरक्षण की नीति पंद्रह तक संभव। यूपी टेट परीक्षा के संबंध में आज मैं जानकारी प्राप्त करने के बाद आपको अवगत कराऊंगा। आज जानकारी अगर नहीं प्राप्त हो जाएगी तो दो तीन दिन में अवगत करा दूंगा। सवाल है कि परीक्षा का आयोजन कब होगा। देखिए, परीक्षा का आयोजन अगर सरकार कराना चाहे, पीएनपी कराना चाहे, क्योंकि पीएनपी ने सरकार को प्रस्ताव भेजा था, सहमति नहीं मिली थी, तीसरा प्रस्ताव भेजा जाएगा और जब तीसरा प्रस्ताव भेजा जाएगा, अगर तीसरे प्रस्ताव में 26 मार्च के पहले का जिक्र हो जाए और शासन अनुमति दे तो 26 मार्च के पहले परीक्षा का आयोजन हो सकता है, क्योंकि 26 मार्च के बाद अधिसूचना जारी की जाएगी पंचायत चुनाव को लेकर। दूसरी महत्वपूर्ण बात, पीएनपी का कहना था कि यूपी बोर्ड परीक्षा तिथि की घोषणा होने के बाद हम प्रस्ताव शासन को भेजेंगे। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा, यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। अगली खबर है कि पांच शिक्षकों ने ठुकराई बेसिक शिक्षा विभाग की नौकरी। आपको बता दें कि बेसिक शिक्षा विभाग में नियुक्ति पत्र पाने के बाद पांच अध्यापकों ने नौकरी ठुकरा दी। बुधवार को एक सौ उनतालीस शिक्षकों को स्कूल पसंद करना था, मगर एक सौ चौंतीस अध्यापक ही आए। अगली खबर है यूपी बोर्ड परीक्षा 2021 को लेकर आठ हजार चार सौ सत्तानवे परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। अब सवाल यूपी टेट का उठ रहा है, क्योंकि पीएनपी के द्वारा कहा गया है कि हम ऐसी तिथि का निर्धारण करना चाहते हैं जिसमें यूपी बोर्ड परीक्षा की अड़चन ना पड़े, मतलब कि सेंटर बन जाए, सेंटर मिलने में दिक्कत ना हो। तो मैं आपको बता दूं, अगर इस स्थिति में यूपी टेट परीक्षा का आयोजन देखा जाए तो 15 मई के बाद यूपी टेट परीक्षा का आयोजन हो पाएगा, या तो शासन के द्वारा 26 मार्च के पहले परीक्षा का आयोजन करा लिया जाए। दो ही विकल्प हैं, 26 मार्च के पहले और 15 मई के बाद। आपको बता दें ऐसा क्यों, क्योंकि 26 मार्च के बाद अधिसूचना जारी किया जाएगा पंचायत चुनाव को लेकर और 22 जून के पहले पंचायत चुनाव का आयोजन करा लेना है। अब सवाल है कि शासन के द्वारा इस पर क्या निर्णय लिया जाता है। अगर ऐसा होता है तो कोई भर्ती परीक्षा 2021 में पूरी नहीं हो पाएगी, आप इसको नोट कर लीजिएगा। और 2022 चुनाव का मजा सरकार उठाएगी, यह भी आप नोट कर लीजिएगा, क्योंकि सरकार की मंशा साफ-साफ झलक रही है कि सारी भर्तियां फंसा दिया जाए और पंचायत चुनाव में इसी का जिक्र किया जाए। और बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा है, रोजगार का मुद्दा उठाया जाए और कहा जाए कि जैसे ही मेरी सरकार बनेगी इतना हम रोजगार देंगे, इतनी सरकारी नौकरी देंगे। यही होने वाला है, आप भविष्य में देखिएगा। अगली खबर है कि नई तारीख तक हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट नहीं लगवाए तो जुर्माना, लंबी वेटिंग से बचना है तो अभी करें ऑनलाइन आवेदन। अगली खबर है, विधवाओं व महिलाओं को दे दिए दूर दराज के स्कूल, ऐसा करना नहीं था। सरकार ने जो किया है और सरकार के निर्देश में जो कार्य किया जा रहा है या गलत है। जो विधवाएं थी और जो महिलाएं थी उन्हें अपने गृह जनपद में ही स्कूल मिलना था, ज़्यादा दूर नहीं मिलना था, अपने आसपास स्कूल दिया जाना था, जिससे वे समय से स्कूल पर जा सकें, पढ़ा सकें, साथ ही साथ उन्हें ज़्यादा भ्रमित ना होना पड़े। लेकिन सरकार के द्वारा दूर स्कूल दिए जाने के कारण वह भी महिला, महिला को दूर स्कूल दे दिया कि वहाँ कैसे रहेंगी, कैसे पढ़ाएंगी, यह बड़ी समस्या होने वाली है। अगली खबर परीक्षा को लेकर है। परीक्षा आज से विषम सेमेस्टर में भी मिलेगी ओएमआर सीट। लखनऊ विश्वविद्यालय की खबर है, पहली बार तीन पालियों में होगी परीक्षाएं, समय कम विकल्प ज़्यादा। तो अब तक की यह सबसे बड़ी खबर है। यहाँ पर बताया गया है कि इस बार 80 सवाल पूछे जाएंगे, इनमें से विद्यार्थियों को सिर्फ 40 सवालों के ही जवाब देने होंगे। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है कि एमएससी पर्यावरण विज्ञान पर नहीं हो सका फैसला, क्योंकि इस पर फैसला कल होना था, नहीं हो सका। अगली खबर है, सीबीसीआईडी ने पेपर लीक प्रकरण में दर्ज किए बयान। अब तक की सबसे बड़ी खबर है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी आर ओ ए आर ओ अर्थात परीक्षा पेपर लीक का मामला है। मैं आपसे को बताना चाहता हूँ कि परीक्षा 2016 के पर्चा लीक मामले में सीबीसीआईडी एवं विशेष जांच दल ने शिकायतकर्ताओं प्रतियोगी छात्रों के बयान दर्ज किए हैं। सीबीसीआईडी एवं पुलिस के आईटी सेल ने प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के अध्यक्ष और शिकायतकर्ता अवनीश पांडे एवं दूसरे छात्रों का बयान लिया है। विशेष जांच दल ने अवनीश से पूछा है कि प्रश्न आउट होने के बारे में उन्हें सबसे पहले कहां शिकायत दर्ज कराई। अवनीश ने साक्ष्य सहित बताया कि वह पहले परीक्षा नियंत्रक प्रभुनाथ, उसके बाद तत्कालीन अध्यक्ष अनिरुद्ध यादव से मिलकर शिकायत दर्ज कराई थी। उन्होंने अपने समर्थन में आयोग के गेट पास की रसीद भी जांच टीम को उपलब्ध कराई है। तो अब इस पर बड़ी कार्रवाई होने के संकेत मिल रहे हैं, तो आपको थोड़ा और इंतजार करना होगा, आखिरकार इस पर क्या कार्रवाई हो सकती है। अगली खबर पीसीएस 2019 को लेकर है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की खबर है। पीसीएस 2019 का साक्षात्कार आज से शुरू होगा। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई। बताया गया कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में गुरुवार से पीसीएस 2019 का साक्षात्कार शुरू होगा। साक्षात्कार 28, 29 व 30 जनवरी, 1, 2, 3 व 4 फरवरी को दो सत्र में लिया जाएगा। अगली खबर है कि रिलीव किए जाएंगे इक्कीस हज़ार छः सौ पंचानवे शिक्षक। यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि क्षैतिज आरक्षण का निस्तारण न होने से रुकी भर्ती। देखिए, क्षैतिज आरक्षण का मामला नहीं है, 2022 चुनाव का मामला है। आप इसको मानिए मेरी बात, और समय आएगा तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पर लिखा हुआ है कि शासन ने प्रदेश के अशासकीय एडेड डिग्री कॉलेजों में असिस्टेंट प्रोफेसर की नई भर्ती कराने का निर्देश दे दिया है। इसके तहत उनतालीस सौ पदों पर असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती होनी है। उच्च शिक्षा निदेशालय ने प्रथम चरण में उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग को 2016 पद का अधियाचन भेजा है, लेकिन उसमें शैक्षिक आरक्षण की स्थिति स्पष्ट नहीं है। इसके चलते आयोग विज्ञापन निकाल नहीं रहा है और भर्ती फंसी है। अधिकारियों की कार्यप्रणाली से नाराज प्रतियोगी छात्रों ने बुधवार को उच्च उच्च शिक्षा निदेशालय पर प्रदर्शन किया। प्रदेश के विभिन्न जिलों से आए प्रतियोगी छात्रों ने क्षैतिज आरक्षण का निस्तारण न होने पर नाराजगी व्यक्त की है। प्रतियोगी डॉक्टर सौरभ कुमार सिंह ने कहा कि विज्ञापन संख्या 50 के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर पद की नई भर्ती होनी है, लेकिन निदेशालय क्षैतिज आरक्षण की स्थिति स्पष्ट नहीं कर रहा है। तो मैं आपको बता दूं, यह चुनाव के मद्देनजर किया जा रहा है। आप ही सोचिए, जब पहले भर्ती कर देंगे तो आपको याद नहीं रहेगा, लेकिन जब अंतिम में भर्ती होगी, कुछ भर्तियां पूरी होंगी, कुछ अधूरी होंगी, फंस जाएंगी, तो आपको सब कुछ याद रहेगा। आपको यह भी डर रहेगा कहीं सरकार बदल ना जाए।
और भर्ती फंस ना जाए। तो मैं आपको बता दूं, सरकार बदले या रहे, भर्ती कभी नहीं फंसेगी। अगली खबर है, स्कूल ऑफलाइन ही कराएंगे प्री बोर्ड परीक्षा, जिन स्कूलों में ऑनलाइन हुई परीक्षा उनमें दोबारा आयोजन की तैयारी। अगली खबर है टीसीएस को लेकर, टीसीएस दुनिया का तीसरा मूल्यांकन IT brand. अगली खबर है नई शिक्षा नीति को लेकर, नई शिक्षा नीति पर स्कूलों से चर्चा करेंगे निशंक। अगली खबर है कि करीब दस हजार किसानों ने कर लिया था आईटीओ पर कब्जा, हवलदार की शिकायत पर हुआ मामला दर्ज। आपको बता दें आखिरकार किसान ऐसा क्यों कर रहे हैं। देखिए, कोई कानून बनता है, अगर सरकार कोई कानून बना रही है तो वह प्रजा के हित में, देखिए सरकार राजा है, हम लोग प्रजा हैं, तो प्रजा के हित में अगर कानून बनाया जा रहा है तो प्रजा से एक बार राय लेनी चाहिए, प्रजा को बैठाकर पूछना चाहिए कि आखिरकार इस कानून से आपको कोई आपत्ति है, आपके मैं हित के लिए बना रहा हूँ, इस कानून में यह यह फायदा है, तो उस फायदे को गिनाना चाहिए। आप कह रहे हैं नुकसान नहीं है, जैसे कि प्रधानमंत्री का बयान सुनते होंगे, अमित शाह जी का बयान सुनते होंगे और नेताओं का बयान सुनते होंगे, कहते हैं इसमें नुकसान नहीं है। तो मैं सरकार से पूछना चाहता हूं कि इसमें फायदा क्या है, उस फायदे का जिक्र किया जाए। और आप एमएसपी पर गारंटी क्यों नहीं दे सकते, इसका भी जिक्र किया जाए। और आखिरकार आज तक जो प्रक्रिया चल रही थी, क्या इससे बेटर प्रक्रिया है, क्या इससे ज़्यादा पैसा उसमें किसानों को मिलेगा, इससे ज़्यादा फायदा है उसमें? किसान, किसान को इस बात से अवगत कराए सरकार, ना कि तानाशाही करे। मैं आपसे को बताना चाहता हूं कि सरकार के द्वारा जो कृषि कानून बनाए गए हैं वह कितने लाभप्रद है आप लोगों को मालूम होगा। देखिए, जो तीनों कानून को नहीं पढ़े, जो तीन पार्ट हैं उसको नहीं पढ़े, उनको पता नहीं जानकारी है या नहीं है। एक बार उसके बारे में आप विस्तृत जानकारी प्राप्त करने का प्रयास करें, तब आप लोग कमेंट करें आखिरकार कृषि कानून क्या है, किसानों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ेगा या अच्छा प्रभाव पड़ेगा, आखिरकार अडानी को टेंडर क्यों दिया जा रहा है, अडानी अंबानी के अलावा कोई दूसरा व्यक्ति क्यों नहीं है, आखिरकार किसान कृषि कानून क्यों बनाया जा रहा है, इस पर आप गहन विचार करें, उसके बाद कमेंट करिएगा। अगली खबर है कि शिक्षक अब एक दो फरवरी के होंगे रिलीव। अगली खबर है योजनाओं के लिए पैसे लेने वालों की संपत्ति होगी जब्त। यहाँ पर लिखा हुआ है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि आज़ादी के बाद से ही रोटी, कपड़ा व मकान सपना नारों तक सीमित था। 2014 में नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद से यह हकीकत बन रहा है। कहा है कि किसी सरकारी योजना का लाभ लेने के लिए पैसे ना दें, पैसे मांगने वालों की शिकायत करें, सरकार उसकी पूरी संपत्ति जब्त कर कड़ा संदेश देगी। अगली खबर है कि 50 से अधिक किसान नेताओं पर केस, उपद्रव करने वालों पर कसा शिकंजा, टिकैत योगेंद्र यादव समेत कई पर केस, किसान नेता दर्शन पाल को नोटिस जारी, पुलिस ने पूछताछ के लिए बुलवाया। मैं आपसे को बताना चाहता हूं, जो कहा जा रहा है कि किसान ने लाल किले पर झंडा फहराया, यह सत्य है कि दोनों गुम्बज पर झंडा लगाया गया था, किसानों ने झंडा लगाया था, लेकिन यह सत्य नहीं है कि जो तिरंगा लहरा रहा था उसे उतार कर झंडा लगाया गया था। एक बार आप असलियत जानिए, ऐसा कुछ नहीं था। जो बगल में दोनों गुम्बज थे और बीच में तिरंगा लहरा रहा था, तिरंगे को छोड़कर, देखिए तिरंगा इस देश की शान है और इस देश में रहते हैं तो हमें अपने तिरंगे की मान रखना चाहिए, अपने तिरंगे का शान हमेशा बनाए रखना चाहिए। लेकिन जो कुछ आरोप लगा रहे हैं, जो दल्ले हैं, मैं उन सभी से कहना चाहता हूँ कि आरोप लगाना बंद करो। मेरा कहने का तात्पर्य है, जब सच्चाई से आप लोगों को रूबरू नहीं कराओगे, भ्रमित करोगे, तो यह गलत है। अलग विचारधारा फैलेगी और दंगा होगा। तो दंगा नहीं होना चाहिए, हिंसा नहीं होना चाहिए, शांतिपूर्वक हर कार्य होना चाहिए। जो देखिए, यह लाल किला है और यहाँ पर एक गुम्बज है और यहाँ पर एक गुम्बज है, बीच में तिरंगा लहरा रहा था, भारत का तिरंगा बीच में लहरा रहा था। इस गुम्बज पर झंडा लगाया गया था, इस गुम्बज पर झंडा लगाया गया था, ना कि बीच में। बीच में तिरंगा लहरा रहा था, जैसा था वैसा था, आप देख सकते हैं, उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं की गई थी। जो लोग बदनाम कर रहे हैं उन्हें बदनाम करने दीजिए, आप अपनी बुद्धि और विवेक का उपयोग करिए। तो इसी प्रकार की अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। मैं आपसे को बताना चाहता हूं कि मैं आपको समय समय पर इसी प्रकार की जानकारी देता रहूंगा। जहां तक रही प्राइमरी शिक्षक भर्ती की बात, तो प्राइमरी शिक्षक भर्ती में थोड़ा और विलंब हो सकता है, क्योंकि अगर यूपी टेट का आयोजन 15 मई के बाद होगा तो भर्ती परीक्षाएं आयोजित होने में काफ़ी विलंब होंगी, सुपर टेट काफ़ी विलंब से होगा और भर्ती फंस भी सकती है, इसमें दो राय नहीं। वैसे कम समय बचेगा तो भर्ती पूरी हो पाने की संभावनाएं कम है। वैसे आप लोगों को इसके लिए संघर्ष करना चाहिए। आज मैं आपको ताज़ा तरीन खबरें इसके संबंध में दूंगा। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।